Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गुजराती स्टाइल में बनने वाली Tuver ki sabji की रेसिपी। गुजरात के मेहसाणा शहर में बनने वाली इस सब्ज़ी को तुवेर के टोठा के नाम से जाना जाता है। बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार सी बनने वाली इस सब्ज़ी को हम दो तरीके से बना सकते हैं। जो सूखे तुवेर आते हैं उसका इस्तेमाल करके इस सब्ज़ी को मेहसाणा में बनाया जाता है और इस सब्ज़ी को आज हम हरी तुवर से बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम तुअर को बॉईल कर लेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर एक कप तुअर ली है। इसे बॉईल करते वक्त हम इसमें ऐड करेंगे दो चुटकी बेकिंग सोडा। तो यहाँ पर हम दो चुटकी बेकिंग सोडा ऐड करेंगे, ना कि बेकिंग पाउडर। और इसी के साथ एक चौथाई टीस्पून नमक ऐड कर देंगे और आधा कप पानी शामिल कर देंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे पाँच मिनट के लिए और बॉईल करेंगे। तो ऑथेंटिकली इस सब्ज़ी को सींग तेल में बनाया जाता है। तो हमने यहाँ पर चार टेबलस्पून तेल ले लिया है। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। तो लहसुन को हमने इसका कलर चेंज होने तक तीस से पैंतीस सेकंड के लिए तेल में फ्राई कर लिया है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा और दो चुटकी हींग। और साथ ही में हम इसमें खड़े मसालों में ऐड करेंगे एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और एक बादियान का फूल। इन खड़े मसालों को कुछ सेकंड्स तक तेल में सोटे करेंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट लिया है। और प्याज ऐड करने के साथ ही हम इसमें लहसुन के दो साबुत गांठी ऐड कर देंगे और प्याज को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। तो ऑथेंटिकली इस सब्ज़ी में साबुत लहसुन को इस तरह से ऐड किया जाता है, क्योंकि सब्ज़ी को पकने में थोड़ा वक्त लगेगा तो सब्ज़ी पक जाने के बाद ये लहसुन अच्छे से गल जाएंगे।
और खाते वक्त जब आप इसे हाथों से थोड़ा क्रश करेंगे तो इसका ऊपर का छिलका उतर जाएगा और लहसुन का बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है सब्जी में।
तो यहाँ पर प्याज जब सॉफ्ट होने लगे तब तक हमने इसे तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लिया। और अब इसमें एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके हम एक मिनट के लिए इसे भी फ्राई कर लेंगे।
अदरक लहसुन का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे एक मिनट तक फ्राई कर लिया और अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक टीस्पून पाव भाजी मसाला। आप यहाँ पर पाव भाजी मसाला की जगह सांभर मसाला भी ले सकते हैं। अगर आपके पास ये दोनों ही अवेलेबल ना हो तो आप एक चौथाई टीस्पून जितना गरम मसाला ले लें और हाफ़ टी स्पून जीरा पाउडर, एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। साथ ही में ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार या फिर हाफ़ टी स्पून नमक। इसे अच्छे से मिला लेंगे और मसालों की भुनाई करते वक्त हम इसमें तीन से चार टेबलस्पून जितना पानी ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन मसालों का कच्चापन दूर होने तक दो से तीन मिनट तक मसालों को खुले में पकने देंगे। तो मसालों का कच्चापन दूर होने तक हमने इसे दो से तीन मिनट तक पका लिया है और इस स्टेज पर हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर लिए हैं। आप यहाँ पर टमाटर के पेस्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मिला लेंगे इसे और टमाटर के सॉफ्ट होने तक और फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि तीन से चार मिनट तक फ्राई करने के बाद टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून भर के हरा लहसुन। तो हमने यहाँ पर हरे लहसुन का वाइट और ग्रीन पोर्शन दोनों लिया है। इसी के साथ हम यहाँ पर एक कप भर के हरा प्याज ऐड कर देंगे। तो हमने हरे प्याज का भी ग्रीन और वाइट दोनों पोर्शन लिया है। और इस सब्ज़ी की एक खासियत ये भी है कि इसे हरी प्याज और हरे लहसुन के साथ पकाया जाता है, इसलिए हमने यहाँ पर प्याज की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी है। तो जितनी हम इसमें तुअर ऐड करेंगे उतनी ही क्वांटिटी में हमने इसमें हरी प्याज ऐड कर दी। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे कवर करके पकाएंगे। तो हमने इसे कवर करके 10 मिनट के लिए पका लिया है और बीच में हमने इसे एक बार चेक कर लिया था, तो एक बार इसे और चला लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से गल चुके हैं और मसालों की भुनाई बहुत ही अच्छे से हो गई है और इसका जो तेल है वो भी सरफेस पर आने लगा है। तो इस स्टेज पर हमने जो तुअर बॉईल करके रखी हुई है वो इसमें ऐड कर देंगे। तो हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद हमने गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर तुअर को पाँच मिनट के लिए और बॉईल कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल अच्छे से बॉईल हो चुकी है। तो यहाँ पर एक बात का ख़ास ध्यान रखेंगे कि जिस पानी में हमने इसे बॉईल किया है उस पानी के साथ ही इसमें ऐड करेंगे, यानी कि उस पानी को हम फेंकेंगे नहीं। इसका सब्जी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और इसी के साथ हम इसमें दो टेबलस्पून जितना हरा धनिया ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और लो फ्लेम पर इसे पाँच से सात मिनट के लिए और पकाएंगे।
तो तुअर ऐड करने के बाद हमने इसे पाँच मिनट के लिए और पका लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसमें थोड़ी सी ग्रेवी रखना चाहते हैं तो जब आप इसमें तुअर ऐड कर रहे हो तो उस वक्त थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं।
इस मज़ेदार सी सब्ज़ी को ब्रेड के साथ सर्व किया जाता है।
वैसे तो आप इसे कुलचे और बाजरे की रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ब्रेड के साथ ये सब्ज़ी बहुत ही मज़े की लगती है। इसलिए हमने यहाँ पर ब्रेड को सेकने के लिए पैन में थोड़ा सा घी ऐड कर दिया है। आप यहाँ पर घी की जगह तेल या बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो तकरीबन आधा मिनट तक हमने ब्रेड को एक तरफ से गोल्डन और क्रिस्प होने तक सेक लिया। अब इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे और दूसरी तरफ से सेकने के लिए भी हम इसमें थोड़ा सा घी, तेल या फिर बटर ऐड कर देंगे। तो चलिए अब सर्व करते हैं उत्तर गुजरात के मेहसाणा की मोस्ट पॉपुलर इस डिश को, जिसे टोठा के नाम से जाना जाता है। तो देखिए कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है और इसका टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब है। आप इस रेसिपी को जब अपने घर पर एक बार ट्राई करेंगे तो बार-बार इसे बनाकर खाने को दिल चाहेगा। तो इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद आप कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो टोठा को सर्व करते वक्त हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर देंगे। साथ ही में थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज और बेसन की सेव के साथ इसे सर्व करेंगे।
अगर आप चाहें तो इस स्टेज पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा लहसुन भी ऐड कर सकते हैं।
और गार्निशिंग के लिए इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसे ही आसान, सिंपल और ऑथेंटिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।